नमस्ते मैं हूँ रूमा आप सभी का स्वागत है इजी स्टीचिंग आइडिया में तो चलिए वीडियो शुरू करने से पहले मेरी चैनल को लाइक, सेर, कॉमंट कीजिए अगर किसी ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये है तो कर लीजिए तो चलिए वीडियो शुरू कर से मैं आज टाइपट की कॉवर बनाऊंगी तो चलिए वीडियो दिखाती हूँ पहले पैंड का नीचे का जो फोल्ड किया हुआ हिस्सा है इसको काटके निकाल लूँगी अभी यहां से उपर की तरफ 26 इंच पे एक निसान लगाऊंगी इसका लंबाई मैंने लिया है 26 इंच और चौड़ाई मैं लूँगी 7 इंच अभी नीचे का तरफ भी 7 इंच पे निसान लगा लेती हूँ तो चलिए अभी इसको काटके निकाल लेती हूँ देखे मैं काटके निकाल चुकी हूँ इस तरीके से पकड़ूँगी नीचे के हिसे को इक्वेली और यहां पे एक स्टीच लगा लूँगी और इसका जो साइड है इसको इस तरीके से फोल्ड करूँँगी को सील लूँगी तो चली अभी मैं इसको सील के आप लोगों को दिखाती हूँ तो चली पहले मैं नीचे का साइड सील लेती हूँ देखे नीचे का साइड मैं सील चुकी हूँ अभी उपर का साइड सील लेती हूँ पहले यहाँ पर इंटरलोक कर लूँगी क्योंकि इसको फोल्ड करके सिलने जाऊंगी तो यह बहुत मोटा हो जाएगा और सुई भी तूट सकता है अभी इसके उपर से और एक स्लाई में लगा लेती हूँ देखिए उपर का हिस्सा मैं पूरा सिल चुकी हूँ देखिए यह डोडी मैं इसके अंदर में डालूँगी और इसको यहाँ पर सिल लूँगी तो चलिए पहले मैं इसको अंदर में डाल लेती हूँ यह जो बड़ा बला मोती है इसके अंदर डाल लूँगी देखिए मैं डाल चुकी हूँ नीचे के जो लास्स लाई किया हुआ साइड है यहाँ से उपर की तरब फोर इंच पे एक पॉइंट में करूँगी और यहाँ पे ही दोनों डोडी को सिल लूँगी इसको यहाँ पे सिल लूँगी और उपर की तरब से यह हिस्से को थोड़ा सा फोल्ड करके देखिए दोनों को दोनों तरब फोल्ड करके यहाँ तक छोड़ दूँगी यह देखिए टाइपट का बैग में सिल चुके हूँ अरय 5 जहाँ पे दिए टाइप दूँगी